हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। बिल्कुल आपने सही देखा है थंबनेल में, हम बात करेंगे Ratio के जो क्वेश्चंस होते हैं उनके लिए क्या शॉर्ट ट्रिक्स है उनके बारे में, ठीक है, किस तरीके के क्वेश्चंस होते हैं और कैसे हम उनके आंसर जल्दी से कर पाएंगे। तो देखिएगा क्या हमारा तरीका रहेगा, उस तरीके को जरा हम समझ लेते हैं। देखिए जैसे कि आपके पास क्वेश्चन आता है इस तरीके से, if A raised to B is 2 raised to 3, B raised to C is 6 raised to हम कह सकते हैं कितना 15, 6 raised to D is आपको दे रखा है फॉर एग्जांपल 5 raised to कितना 6, then find out the ratio of A and D। ठीक है, हमें A और D का Ratio बताना है। तो देखिएगा किस तरीके से इसका आंसर हो जाएगा। A एंड D का Ratio बताना है। A मतलब सबसे पहला और D का मतलब है यहां पर सबसे लास्ट वाला। तो कई लोग इस तरीके से करते हैं, A D बताना है तो कई लोग इस तरीके से A B C D निकालते हैं और फिर D और A जो Ratio पूछा है वो आंसर बताते हैं, जबकि इतना लंबा चौड़ा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। सीधा सीधा हम बता सकते हैं कैसे। जब कभी भी आपको सबसे फर्स्ट और सबसे लास्ट वाले का Ratio पूछे तो आप सिर्फ इतना सा काम कीजिए। क्या पूछा आपको, ए अनुपात डी। मैं ए अनुपात डी बोलूं या ए बटा डी बोलूं, सबसे पहली बात तो एक बात ही है दोनों, ठीक है। तो जब कभी भी आपको सबसे फर्स्ट और सबसे लास्ट वाले का Ratio पूछे तो जो भी Ratio आपको दे रखे हैं, अनुपात आपको दे रखे हैं, उनका गुणा कर दीजिए। दो बटा तीन गुणा छह बटा पंद्रह गुणा पांच बटा छह, आपका आंसर अपने आप आ जाएगा। A B B C C D तो कैंसिल होने के लिए तो ये छह से छह है, कैंसिल होने के लिए पांच से ये पंद्रह तीन बार है, तो आंसर मैं देख रहा हूं कितना आ रहा है, दो बटा में कितना है नौ, तो दो अनुपात नौ या दो बटा नौ कह दीजिए, वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो बिना पेन चलाए भी हम इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते थे। सबसे फर्स्ट और सबसे लास्ट पूछे तो इसी तरह से हम बता देंगे। इसी का एक और एग्जांपल देखते हैं, देखिएगा क्या होगा इसी का एक और एग्जांपल देखिए। जैसे ये क्वेश्चन सेकंड कह रहा है, इफ मतलब यदि ए अनुपात बी बराबर एक अनुपात दो, बी अनुपात सी बराबर आपको कह रहा है तीन अनुपात कितना चार, सी अनुपात डी बराबर आपको कह रहा है कि सोलह अनुपात हम ले लेते हैं यहां पर कितना, ये ले लेते हैं हम जैसे कि ये ले लिया हमने 27 और डी अनुपात ई हम ले लेते हैं जैसे कि पांच अनुपात कितना, ये ले लेते हैं हम छह और आगे चले ई अनुपात एफ दे रखा है और भी आगे तक, वो हम ले लेते हैं कितना हो जाएगा, वो हो गया हमारे पास जैसे कि एक अनुपात चार है। तो हमें क्या पूछ रहा है, ए अनुपात एफ का मान क्या होगा, तो वही चीज है, ए अनुपात एफ पूछा है, इसका मतलब ए है सबसे पहले और एफ है सबसे लास्ट में, तो सबसे पहले और सबसे लास्ट का आपको Ratio निकालना है। तो क्या तरीका रहेगा, अब कई लोग इस तरीके से करते हैं ए बी सी डी ई और एफ, फिर ए और एफ बताते हैं, आंसर गलत नहीं है, सही है, लेकिन बहुत समय लग जाता है। जरा सोचकर देखिए, बी सी डी ई जब पूछा ही नहीं तो निकाले हम क्यों। तो डायरेक्ट क्या तरीका होगा, जब कभी भी सबसे फर्स्ट और सबसे लास्ट वाले का Ratio पूछे तो आपको कुछ नहीं करना है, जितने भी Ratio दे रखे हैं उन सभी का गुणा कर दीजिए और जो कटने वाली चीजें हैं अगर तो काट दीजिए, तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए तो A B B C C D फिर डी ई और ये ई एफ हो गया हमारे पास। कैंसिल होने के लिए जो है उनको हम कैंसिल यहां पर करके देख लेते हैं। ठीक है, चलिए ये डी ई है, ध्यान रखिएगा। कैंसिल क्या कर सकते हैं हम, बिल्कुल चार और ये चार कितना हो गया सोलह, गुणा करने पर सोलह से ये सोलह कैंसिल कर दिया। और कुछ कैंसिल हो रहा है, बिल्कुल कर सकते हैं, दो से मैं इसे, तीन से इसे मैं कर सकता हूं कितनी बार, नौ बार। और कुछ है कैंसिल होने के लिए नहीं, तो ऊपर कितना बचा, ऊपर बचा पांच, नीचे कितना बचा दो, नौ और छह का गुणा, तो नौ का छह से कर लेते हैं, कितना हो गया चौपन, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर का हम कर लेते हैं दो से तो डबल हो जाएगा एक सौ आठ। तो आंसर आ गया पांच अनुपात एक सौ आठ, जो कि हमारा अनुपात ए अनुपात एफ के लिए सही है। चलिए ये तो एक तरह के क्वेश्चन हुए, और भी दूसरे तरह के जो क्वेश्चंस आते हैं उनके बारे में भी थोड़ी चर्चा कर लेते हैं कि किस तरीके से हम उनके आंसर बता सकते हैं। तो देखिएगा किस तरीके से बता सकते हैं। जैसे कि आपको कह रहा है यदि ए अनुपात बी है हमारे पास कितना तीन अनुपात पांच, तो आपको पूछ रहा है A cube minus B square A plus B cube upon A square B की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, बहुत ही आसान है इस तरह के क्वेश्चंस को करना। देखिए ए और बी का Ratio आपको दे रखा है और आपको कोई इक्वेशन समीकरण पूछी है, डायरेक्ट हम इसका आंसर बता सकते हैं सिर्फ वैल्यू रखकर, और वो कैसे, बस एक छोटी सी चीज हमें चेक करनी होगी, और वो चेक ये करना है कि जो आपको पूछा है उसके हर एक पद में क्या घातें, क्या पावर जो है सेम है क्या। तो यहाँ पर घात टोटल कितनी है, तीन है, यहाँ दो और एक, एक ही घात एक, टोटल कितनी हो गई तीन। यहाँ घात कितनी हो गई बी पर तीन हो गई टोटल, इसमें भी दो और एक, घात टोटल कितनी हो गई तीन हो गई। तो सभी पदों में घातें एक समान है, तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ ए की जगह तीन और बी की जगह पांच रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अगर सभी जगह घातें एक समान नहीं होती हर एक पद में तो हम क्या करते, तो सीधा सा इसका आंसर होता कैन नॉट बी डिटरमाइंड, मतलब आंसर उत्तर ज्ञात नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो देखिए कैसे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जैसा कि अभी हम देख सकते हैं हर एक पद में घात एक समान है, एक समान है इसलिए ए की जगह तीन और बी की जगह पांच रख देंगे, उत्तर आपका आ जाएगा। तो ए की जगह तीन रखा तो तीन का क्यूब माइनस बी की जगह पांच रखा तो ये पांच का स्क्वायर और ये ए मतलब तीन, बी का क्यूब मतलब पांच का हम क्या कर देंगे यहां पर क्यूब, और ए का स्क्वायर मतलब तीन का स्क्वायर और ये बी मतलब पांच। बस अब आपका आंसर आ जाएगा। तीन का स्क्वायर हमें पता है सत्ताईस, पांच का स्क्वायर हमें पता है पच्चीस, पच्चीस का तीन से पिचहत्तर और पांच का क्यूब हमें पता है एक सौ पच्चीस, तीन का स्क्वायर हमें पता है कितना नौ, नौ का पांच से कर लेंगे कितना पैंतालीस। आगे हम सॉल्व कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। ये माइनस सेवेंटी फाइव है, वो वन ट्वेंटी फाइव है, तो ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव ये कितना हो गया, ये हो जाएगा आपके फिफ्टी। ठीक है, वन ट्वेंटी फाइव में से सेवेंटी फाइव को लेस कर लिया तो फिफ्टी ही बचेगा, फिफ्टी और ये ट्वेंटी सेवन हो गया आपके पास कितना सेवेंटी सेवन, और ये कितना है फोर्टी फाइव। तो ये हम कह सकते हैं फाइनली हमारे पास इसका आंसर आ गया सेवेंटी सेवन अपॉन फोर्टी फाइव। कुछ नहीं था, सिंपल सी वैल्यू पुट की और आंसर आया। ठीक है, और जैसा कि मैंने कहा अगर हर एक पद में यहां पर पावर्स घातें एक समान नहीं हो तो आंसर क्या होगा, सी एन डी मतलब कैन नॉट बी डिटरमाइंड। क्यों? क्योंकि उसमें एक वेरिएबल जो एक्स होता है वो रह जाता है, इस वजह से। चलिए और एग्जांपल देखते हैं इस तरीके का। तो देखिएगा, यदि A B C D ratio है वन टू थ्री फोर तो हमें क्या पूछा जा रहा है, हमें पूछा जा रहा है a power four minus six a cube b plus five a power four, या ए पावर फोर ले चुके हैं तो a square b square upon d power four minus two b cube into a, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। चलिए निकाल लेते हैं। ए बी सी डी का Ratio दे रखा, कोई दिक्कत नहीं है, उस एक तरह से इक्वेशन है, उसकी वैल्यू पूछी आपको, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जो गिवन है उसकी वैल्यू बतानी है, बता सकते हैं। सबसे पहला एक ही काम करना है आपको, उसके हर एक पद में चेक करना है कि पावर घात एक समान है क्या। अगर घात एक समान नहीं है हर एक पद में तो आप सीधा आंसर कह देंगे can not be determine C and D हम कह सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं पावर कितनी है, फोर है पहले पद में, तीन और बी पर एक, छह की तो कोई पावर होगी नहीं, वो तो क्या है कांस्टेंट है। वेरिएबल जो है उनकी पावर जिनका Ratio दे रखा है उनकी घात के बारे में बात कर रहे हैं। ए की घात तीन, बी की घात एक, तीन और एक चार हो गई, इस वाले पद में भी चार हो गई, यहां पर भी डी के ऊपर चार हो गई और यहां पर तीन और एक चार हो गई। ठीक है, तो घातें सभी जगह एक समान है, तो कुछ नहीं करना है, ए की जगह एक रखना है, बी की जगह दो रखना है, सी की जगह तीन रखना है और डी की जगह कितना चार रखना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो रख लेते हैं, ए की पावर फोर, तो वन की पावर फोर माइनस सिक्स, ए का क्यूब मतलब वन का क्यूब, डायरेक्ट भी लिख सकते हैं हम वैल्यू, लेकिन एक बार वैल्यू रख कर देखते हैं। बी की वैल्यू टू रख दी, ए का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर, बी का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर, फाइव था सिक्स था तो एज इट इज रख दिया। फिर डी मतलब फोर की पावर फोर माइनस टू बी मतलब थ्री की पावर कितनी बोल रहा है थ्री, ए मतलब कितना वन। चलिए वो बी है तो बी थ्री नहीं है, बी की जगह आएगा दो, ये लिया हमने टू, बी का क्यूब कह रहा है तो बी तो दो ही है तो दो का क्यूब और ए मतलब एक।
दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो ये हमने देखा। अब एक सीएनडी वाला जो है वो भी हम देख लेते हैं। देखिएगा सीएनडी मतलब कैन नॉट बी डिटरमाइंड, वो हम सीधा देख के ही क्वेश्चन बता सकते हैं कि आंसर क्या होगा। आपको कह रहा है यदि ए बी सी आपको दे रखा है three raise to five raise to कितना इलेवन है, तो आपको पूछ रहा है क्या A cube minus B square A plus seven A square C upon C square minus A B C, इसकी वैल्यू पूछ रहा है। तो इसका आंसर देखकर हम बता सकते हैं क्या होगा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, ज्ञात नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं ज्ञात किया जा सकता वो जरा देख लेते हैं। ए बी सी का Ratio दे रखा है, तो क्या ए की तीन, बी की पांच और सी की ग्यारह वैल्यू इसमें नहीं रख सकते? बिल्कुल नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते वो देख लेते हैं जरा। हर एक पद में घातें पावर शुड बी सिमिलर, घातें एक समान होनी चाहिए। क्या घातें सभी पद में एक समान है? तो ए की घात तीन है यहाँ पर तो ठीक है, बी का स्क्वायर और ए की घात एक है तो दो और एक घात तीन हो गई, ठीक है। ये तो सेवन कांस्टेंट है, इसे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ए का स्क्वायर है, सी की घात एक, मतलब यहाँ पर भी घात तीन हो गई, ठीक है। यहाँ पर मैं देखूं ए बी सी तीनों की एक एक टोटल घात तीन हो गई, ठीक है। लेकिन इस वाले पद में देखूं तो घात दो ही है, जबकि हर एक पद में एक समान होनी चाहिए थी, तो यहां नहीं है, तो सॉल्व ही नहीं करना है, सीधा आंसर करना है, कैन नॉट बी डिटरमाइंड। तो ये Ratio के कुछ क्वेश्चन के लिए हमने शॉर्ट ट्रिक देखी, और भी हम बात करेंगे मैथमेटिकल जो भी शॉर्ट ट्रिक्स होती है आपके SSC बैंक अदर जो भी एग्जाम्स हैं उनके लिए। नेक्स्ट वाले वीडियो में और भी मजेदार ट्रिक के साथ मिलेंगे। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.